जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सितंबर माह के पहले सप्ताह के बारे में, यानी 1 सितंबर से 7 सितंबर 2021 के धनु राशिफल के बारे में। और धनु राशि के लोगों के लिए यह सप्ताह कैसा रहने वाला है, कौन ग्रह कहाँ स्थित होगा और आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेगा। ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यापार, व्यवसाय, कार्यक्षेत्र, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में जो घंटी का बटन है उसे दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा आप तक सबसे पहले। दोस्तों बात करें इस सप्ताह ग्रहों की स्थिति के बारे में, तो धनु राशि के लोगों के लिए इस सप्ताह में 1 सितंबर से 5 सितंबर तक मंगलदेव आपके नवम भाव में विराजमान होंगे और 6 सितंबर को मंगलदेव कन्या राशि में गोचर कर जाएंगे और आपके दसम भाव में विराजमान होंगे। और पूरे सप्ताह बुधदेव आपके दसम भाव में विराजमान होंगे और गुरु बृहस्पति पूरे सप्ताह आपके तृतीय भाव में वक्री अवस्था में होंगे। और यहाँ सप्ताह की शुरुआत में यानी शुक्रदेव 5 सितंबर तक आपके दसम भाव में होंगे और 6 सितंबर को शुक्रदेव तुला राशि में गोचर कर आपके एकादश भाव में विराजमान होंगे। शनि महाराज आपके द्वितीय भाव में वक्री अवस्था में होंगे और सूर्यदेव पूरे सप्ताह आपके नवम भाव में विराजमान होंगे, जहां शुरुआत में मंगलदेव के साथ युति करेंगे सूर्य आपके नवम भाव में। राहु आपके छठे भाव में विराजमान होंगे और पूरे सप्ताह केतु आपके द्वादश भाव में विराजमान होंगे। बात करें चंद्रमा की स्थिति के बारे में, तो सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा आपके सप्तम भाव में विराजमान होंगे और सप्तम भाव से गोचर करते हुए अष्टम भाव, नवम भाव और दसम भाव में सक्रिय अवस्था में होंगे। बात करें इस सप्ताह के महत्वपूर्ण दिनों के बारे में, तो इस सप्ताह की शुरुआत में 1, 2 और 3 सितंबर को सर्वार्थ सिद्धि योग का निर्माण होगा और 5 सितंबर को गज केसरी योग का निर्माण होगा। इस सप्ताह में 3 सितंबर को अजा एकादशी का व्रत होगा। 4 सितंबर को शनि प्रदोष व्रत का दिन होगा, जो कि भगवान शिव को समर्पित है, और 5 सितंबर को मासिक शिवरात्रि का दिन होगा। तो ये जो समय होगा आपके लिए विशेष परिणाम देने वाला होगा। इस सप्ताह दो ग्रह सक्रिय अवस्था में होंगे, यानी दोनों ही ग्रह 6 सितंबर को गोचर करेंगे, मंगलदेव और शुक्रदेव।
इस सप्ताह आपको यात्रा करने के योग बनेंगे और ये यात्रा आपको थकान और तनाव दे, दे सकते हैं, जिसका नकारात्मक असर आपकी सेहत पर भी पड़ सकता है। आपके छठे भाव में राहु अपनी वृषभ राशि में विराजमान होकर बैठे हैं और केतु भी अपनी सप्तम दृष्टि से आपके छठे भाव को देख रहे हैं। तो इस सप्ताह सबसे ज्यादा आपको अपने खर्चे पर अंकुश लगाना होगा। खरीदारी करते समय सावधान रहना होगा। पैसा खोलकर खर्च ना करें, अन्यथा भविष्य में भी आपको आर्थिक परेशानी हो सकती है। तो अपनी समस्याओं को कम करने के लिए या समस्याओं से बचने के लिए खर्चों पर नियंत्रण रखें। इस सप्ताह आपको घर के छोटे सदस्यों से अपने संबंध बेहतर करने में मदद मिलेगी, जिसके कारण आप अपना बड़प्पन दिखाते हुए अपने परिवार को साथ लेकर चलने का प्रयास करेंगे। इसके लिए आप समस्त परिवार किसी यात्रा या किसी पिकनिक पर जाने का प्लान कर सकते हैं। यह सप्ताह कार्य क्षेत्र में आपका रुतबा बढ़ाएगा, जिसके कारण दफ्तर में आपके दुश्मन भी आपके दोस्त बन जाएंगे, क्योंकि आपके सिर्फ एक छोटे से अच्छे काम की बदौलत आपको कोई बड़ी तरक्की मिलने के योग बनेंगे, जिसकी चर्चा हर कोई करेगा। आपके उच्च अधिकारी, आपके साथीगण आपसे प्रसन्न होंगे, आपकी प्रशंसा करेंगे और आप इस दौरान आनंद की अनुभूति करेंगे। इस राशि के जो लोग प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में लगे हुए हैं, इस सप्ताह विशेष सफलता प्राप्त हो सकती है, क्योंकि इस समय सूर्य अपनी सिंह राशि में मंगल के साथ गोचर करके भाग्य स्थान पर बैठे हैं, तो यह भाग्य भी आपका साथ देगा। इसके साथ ही उच्च शिक्षा ग्रहण कर रहे छात्रों के लिए भी यह समय अच्छा सिद्ध होगा। अच्छे योग इस दौरान बन रहे हैं, क्योंकि इस समय आपकी प्रतिस्पर्धी भावना में बढ़ोतरी होगी, तो यह समय आपके लिए अनुकूल होगा। इस दौरान दाम्पत्य जीवन मधुर होगा, जीवन साथी का पूर्ण सहयोग आपको मिलेगा और स्वास्थ्य भी आपका साथ देगा। तो दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य करें। जय माता दी दोस्तों।